एक बार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल सुपर इज्टेशन में हर्दिक स्वागत है आज हम हिंदी सिछण विदी में हम आज आगमन विदी लेकर आए हुए हैं तो देखें कि आगमन विदी के कौन-कौन से नियम है कौन-कौन से शोपान है और इस विदी को और किस सिछड़का इस्तेम्आल करते हैं आगमन विदी की सबसे खास बात है कि हम अध्यापन को याद रखेंगे अध्यापन को विदी को रूचिकर बनाने के लिए fresh कर बनाने के लिए आँ बनाने के लिए इस विधी का इस्तेमाल किया रुचकर बनाने के लिए किया जाता है किया जाता है इसके बाद देखे ये तो इसकी खास बात हो गए कि व्याकरन सिच्छन को रुचकर बनाने के लिए इस विदी का प्रयोग किया जाता है इसी लिए इस देखे रुचकर बनाने के लिए किया जाता है इस विदी को हम विश विशलेशन विधी या इसी का दूसरा नाम है आगमन विधी इतनी बात क्लियर हो गई इसलिए इसको हम क्या कहते हैं विशलेशन विधी या इसको हम कहते हैं आगमन विधी कभी कभी पूछने हैं कि आगमन विधी का दूसरा नाम क्या है तो आगमन विधी का दूसरा नाम व दूसरी खास बात है कि यह हमेशा प्राथमिक इस्तर के बच्चों के लिए के लिए हम आगमन विदिका क्या करते हैं आगमन विदिका प्रयोग करते हैं ठीक है देखें वीडियो को पूरा देखेंगे इसके बाद कभी आगमन विदिया पढ़ने की ज़ुरत नहीं कौन कौन से प्रश्ण जो एक्जाम में पूछे गए हैं या आते हैं ठीक है 2012 से लेकर 2019 तक में जो टेट के एक्जाम में कौन कौन से प्रश्ण आये हुए हैं आगमन विदि से वह भी आपको बताएंगे तो आगमन विदि रूचकर अध्यापन को रूचकर बनाने के दिया आगमन विदि भी कहते हैं किस तर के लिए बच्चों के लिए है तो यह प्रात्मी किस तर के बच्चों के लिए है अब देखिए इसकी दूसरी तीसरी सबसे खास बात है कि आगमन विदि में सबसे पहले उदारन दिया जाता है बाद में हम नियम की तरफ बढ़ते ह तो इसकी सबसे खास बात क्या है देखे इसकी जो प्रमुक खास बाते हैं वो भी आप देख लेंगे कि प्रमुक बाते कौन-कौन सी है आगमन विदी की तो आगमन विदी में देखे सबसे पहले हम क्या करते हैं कि उदाहरन देकर क्या है उदाह उदाहरन फिर से एक बार देखेंगे कि पहले हम क्या करते हैं आगवन विद्ध में क्या करते हैं पहले उदाहरन दिये जाते हैं फिर हम क्या करते हैं फिर हम नियम देते हैं तो सबसे पहले उदाहरन देकर उदाहरन देकर देकर नियम की तरफ बढ़ते हैं कि इसमें क्या करते हैं, पहले उधारन दिये जाते हैं, फिर हम नियम की तरफ बढ़ेंगे, तो याद रखेंगे उधारन से नियम की तरफ चलेंगे, तो उधारन से नियम की तरफ चलने की कौन सी विधी है, तो वो कौन सी विधी हो जाएगी, आगमन विधी, सबसे पहली बात इसके बाद दिखेंगे, इसके चार सोपान है, आप सोपान भी याद रखेंगे, कि सोपान कौन कौन से हैं, हम आपको बता रहे हैं सोपान कौन से हैं, सोपान, आगबन विद के कितने सोपान हैं, चार सोपान है, कौन कौन से चार सोपान हैं, सबसे पहले नंबर पर आता है, उदाहरन पहले नमबर पर आता है उदाहरन ठीक है पहले नमबर पर उदाहरन हो गया दूसरे नमबर पर क्या हो जाएगा निरिच्छन हो गया दूसरे नमबर पर निरिच्छन होता है निरिच्छन फिर इसके बाद क्या है इतनी बात हो गए इसके बाद होगा देखे इसके आगमन विदिके सोपान, पहले उधारन, उधारन के बाद क्या होगा, फिर निरिच्छन, निरिच्छन के बाद क्या होगा, फिर नियम दिया जाएगा, नियम के बाद क्या होगा, फिर परिच्छन, ठीक है, तो ये चार सोपान है, तो इन चार सोपानों में से सबसे पहले उ क्या हो जाएगा परिच्छन हो गया इतनी बात हो गई देखिए यह जो विधिय खोज की सिध्धान्त पर आधारित है पूछा जाता है कि कौनसी खोज की सिध्धान्त आगमन विधी, खोज के सिधान्त पर आधारित है, खोज के सिधान्त पर आधारित, ये प्रस्ण बहुत इंपोर्टेंट है, खोज के सिधान्त पर आधारित कौन सी विधी है, तो खोज के सिधान्त पर आधारित विधी, चाहे आप विशलेशन विधी कह सकते हैं इसको, चा विदिया आती हैं जो सेम टू सेम वह आगमन एक पर है आगमन मित शिद्धान पर आधारित और भी दू विदिया है प्रयोग विदि अलीक और दूसे नमबर पर आतीए प्रयोग विदी सहयोग विधी ये पहले नमबर पर प्रयोग विधी और सहयोग विधी सेम टू सेम क्या है आगमन विधी पर ही आधारित ये दो विधिया है हना option में दे देंगे कौन से विधी आगमन विधी से मिलते जूलती है तो प्रयोग विधी और सहयोग विधी ठीक है इसके बाद देखेंगे व्याकरण की सर्वस्रेष्ट विधी अगर है तो वो कौन सी विधी मानी गई है व्याकरण की सर्वस्रेष्ट विधी कौन सी है तो आगमन विधी आगमन वीदि इतनी बात क्लियर हो गई तो सर्वसेश्ट विदी कौन सी है तो देखे हैं यहाँ पर इसको याद रखेंगे आगमन विदी वियार करण की सर्वसेश्ट विदी माने गई इसके बाद एक कहेंगे इसमें समय अधिक लगता है और स्रम अधिक लगता है इस विदी में दो बाते और याद रखेंगे समय अधिक लगेगा समय अधिक लगता है और दूसरी बात इसमें क्या है स्रम भी अधिक लगेगा तो क्यों इसमें क्यों नियम दिखे जिस तरह हमको पता है कि पहले उधारण दिया जाता है अगर नियम पता है तो नियम में क्या करता हम फार्मूला रखते हैं और हम क्या कर लेते हैं उससे हम आराम से अपना उत्तर निकाल लेते हैं लेकिन जब उधारण स उदारन से कोई बात हमको नियम की तरफ चलना होता है तो इस वज़े से इसमें समय अधिक लग जाएगा और क्या है और स्रम भी अधिक लगेगा इतनी बार विद्यार्थी क्या करता है स्वयम नियम को खोजता है इसमें इसकी और खास बाते क्या है इसमें बालक क्या करेगा इसने में बालक स्वयम याद रखेंगे बालक स्वयम नियम की खोज करेगा नियम की जाँच करेगा आप कह सकते हैं नियम की जाँच करेगा जाँच करेगा ठीक है नियम की स्वयम क्या करेगा नियम की जाँच करेगा या स्वयम क्या करेगा खोज करेगा इतनी बात ठीक है जाच करेगा ठीक है नियम की जाच करेगा और स्वयम नियम की खोज करेगा इसके बाद देखे जो इसमें इस विधी में जो बालक द्वारा जो ग्यान जो प्राप्त होता है वो बालक द्वारा जो ग्यान होगा वो ग्यान हमेशा याद रखेंगे वो इस्थाई ग्यान होग कैसा ग्यान होगा इस्थाई ग्यान होगा ठीक है यह तो इसकी रहें कुछ खास बाते इस्थाई ग्यान होगा और भी कुछ महतुपूर बाते हैं जैसे इसको हम मनोवेग्यान विदी भी कहते हैं हम इसमें क्या करते हैं ग्यात से अग्यात की और बढ़ते हैं देखेंगे य यह मनो वैग्यानिक विदी वैग्यानिक यह एक कैसी विदी है मनो वैग्यानिक विदी है विदी है क्यों मनो वैग्यानिक विदी है क्योंकि इसमें हम ग्यात से ग्यात से अग्यात की और बढ़ते हैं कौन सी ऐसी विदी है जो ग्यात से अग्यात की और बढ़ेंगे इसके बाद और भी कुछ है मूर्त से अमूर्त की और भी पूल सकते हैं कि मूर्त से अमूर्त की और ठीक है आप इसको भी याद रखेंगे मूर्त से अमूर्त की और बढ़ने वाली विदी कौन सी मूर्त की और और यह सकते हैं इस थूल से सूच्म की और सूच्म की और इस थूल से सूच्म की और ठीक है बढ़ने वाली भी थी कौन सी है इस थूल से सूच्म की और बढ़ने वाली भी थी आग बन भी थी लास्ट है इसमें सक्रीच चात्र क्या विसिष्ट से सामान की और बढ़ेंगे से सामान की और कहां से भिषिष्ट से सामान की और कि आपकी आगमनावी इतने नियम हो गए देखे एक बार फिर से आप समझ लीजेगा महातुपूर्ण जो इसमें टॉपिक है महातुपूर्ण जो पॉइंट हैं आप समझ लीजेगा की देखे जो यह है हिंदी सिक्षण की कह सकते हैं कि यह दूसरी विदी है आगमन विदी इस विदी में देखे यह किस इस तरर आ suis घ्र कि लिए जाती है तो प्राथ में किस में बचّों के लिए की जा हूं आग्मन विदिक ऐसे धान पराधारी था है दो वृदियां अब like क्या टयुक्त अ it is on a sad is bring में किया होता है यह स्मय अधिक लगता है बालख्ढ करें अधिक को निकालता है और यह इससे जो प्राप्त ग्यान है वो इस्थाई ग्यान होता है ठीक है इसकी जो प्रमुख बात हमने आपको बताई है उधारन से नियम की और चलते हैं इसमें पहले बालक उधारन दे दिया जाता है बालक नियम की और स्वयम बढ़ता है इसमें जो चार सो था कि वह बड़ी कच्छाओं के लिए होती है हाना इसमें थोड़ा सा नीरस्ता होती है जब जब यह विदिया आपको पढ़ाई जाएगी तो बताई जाएगी ठीक है वीडियो पूरा देखेंगे और चैनल को जरू से जरू सब्सक्राइब करें धन्यवाद